हलो फ्रेंड्स और सब कैसे हैं तो यह देखिए हमारा अडेनियम का सीड पॉट बिल्कुल तयार है बिल्कुल रेडी है और यह उड़ने के लिए रेडी है तो मैंने आप भी देखा है आजाके तो यह देखिए अगर हम इसको भी नहीं तोड़ेंगे तो यह सब उड़ है नहीं होते हैं दो कि दो कि दो हमें किया करना है कि इनको ले ले रख लेना है और देखिए मैं चूटए च्योट च्KI च्यटी तो कुछ इस तरह से सीड रहते हैं यह देखें लकड़ी रहती है चोटी सी लकड़ी है तो साइज साफ में दिख रहा हूँ आपको यह दिखें अब दिखा यह दिखें कुछ इस तरह से सीड होते हैं पीच में जो लकड़ी दिख रही है वही सीड है तो इसको हम ले लेते है करने लेते हैं दो यह उड़ जायागा तो यह दिखी कि इदर से यह तो यह तो यह पर हम फंगिसाइट लगा देंगे तो यह हमारा डिनेम कर और लगा यहां पर तोड़ा सफंगी जाट कर लगाना पड़ेगा नहीं लगांगा तो यह तरह से और हमारा शीटपट त्यार है व्यूंड कुल से रेडी तो आप इसको निकालके हम लिए और अभी घुरोप कर दीजिए दूस्तों अभी घुरोप नहीं करेंगे दूस्तों तो तो यह थोड़ा अच्छा रजल ना देगा नहीं देता है और जब आप आल के आल इसको गुरू करते हैं तो बहुत अच्छा रजल्ट मिलता है अदेनियम का थोड़ा सा दूंदला दिख रहा है साध आपको ना देखे दोस्तों क्योंकि दूप हो रही है और अभी मार्च का महीना है तो मर्च के महीने में थोड़ी तेज दूप होने लगी है यह इस तरह से है कुछ देखे और मैंने इसमें दागा लगा दिया तो यह इस तरफ से बंदा हुआ है और इसमें दागा नहीं है तो यहां से उड़ जाएगा उड़ने भी लगा है तो हम दागा निकाल क कर सकते हैं इसको खोल के आल आप गुरो कर दीची बहुत अच्छा रजल्ट मिलेगा जिर पिंगा अडेनियम का तो आप गुरो जरू किजिये बहुत अच्छा से रजल्ट मिल जागा दोस्ति और डेनियम के काफी प्लांट है मेरे पास हो गया है सीड से ही रोप ये थे तो तो चोटा सा वीडियो बनाता सीट की उपर क्योंकि मैंने अभी देखा है यह सीट पर त्यार हो चुका है तो इसको हम लगाएंगे जरूर और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो फिलीज लाइक कीजिए से कीजिए मेरे चनल को सब्सक्राइब भी कर सकता है कर लेजिए तो भाइद दोस्तों मिल दें नेक्स्ट वीडियो में अब तक लिवाएं एपी गार्णिंग और यह खूबसूरत सा डहलिया कप्लार कितना प्यारा लग रहा है बहुत ही खूबसूरत लग रहा है तो बहुत ही क्यार्णिंग